हेलो दोस्तों इस्ट्री नाटीवान यूट्यूब चलनल में मैं विकास सिंग आपका स्वागत करता हूं और आज हम लोग लेके आए बीयो की टेस्ट सिरीज 2 इसके पहले हमने पहला सौल्व किया था एक बात से आप निश्चिंत रहें कि हम जो भी कोश्चन्स यहां पर ड में या कहीं न कहीं किसी न किसी परिक्षा में वो कोश्चन आया होगा ठीक है तो चलिए हम सीरीज 2 और आपको जानते हैं कि यह क्या होगी आपकी 15 प्रस्णों के शरिंखला होगी जैसा कि ऐसा संभावित है कि बीयों में 15 कोश्चन आयेंगे रिजनिंगे लेकिन जो वाले 13-14 प्रस्ट तो वो भी इसको देख सकते हैं या जो भी एक्जाम देते हैं और प्रेक्टिस के लिए इस को देख सकते हैं तो इसकी बात करें तो यह क्वेशन आईस की परिक्षा में पूछा गया है यूपियस्सी आईस की परिक्षा में पूछा गया है तो अब देखे अगर हम बात करें कि घड़ी की सुई की तो घड़ी के जो घंटे के और मिनट की सुईयों के बीच नब्यांस का कोड यह एक घंटे में कितनी बार होता है दो बार ह देखे तो यहां पर हम पिनाःस को डिटेल में बताया चोवालिस बार होता है हर घंटे में जुदा लेकिन तीन और नौ के घंटे में इस दूर एक बार बनता है तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा 44 और यही हो जाएगा हमारा राइट आंसर, इस प्रसन के लिए 44 ही हमारा क्या होगा राइट आंसर, जो हमसे पुझा है कि कितनी बार सम कोड का निर्मारा करती है तो आंसर क्या हो जाएगा 44 ठीक है, चलिए, अगले प्रसन की तरफ बढ़ते हैं आपके स्क्रीन पर यह रहा सीरीज का प्रस्न है ना दिया है P O Q S R T U V W में रिक्त अस्थान को निर्दिष्ट कीजिए तो दिहान से देखिए कि कह रहा है P O Q S R T V U W खालिस्तान तो देखिए P से S हुआ तो प्लस 3 हो जाएगा यहाँ पे भी क्या हो जाएगा प्लस 3 हो जाएगा और यहाँ पे भी प्लस 3 तो क्या हो जाएगा Y है ना अब कितने option wise हैं तो एक तो यह option wise है यह है बाकी यह दोनों नहीं हैं तो हम क्या सकते हैं कि यह हमारे answer नहीं हो सकते हैं क्यों क्योंकि 16 इसका करमांग होता है इसका कितना होता है 19 इसका कितना होता है 22 तो यहां कितना हो जाएगा 25 हो जाएगा ठीक अब देखिए 15 प्लस 3, 18 18, 3 21, और 21 और 3 कितना हो जाएगा बताए 24 होगा न और 24 किसके लिए होता है, X के लिए होता है क्यों, क्योंकि O का 15, T का 18, U का 21 और X का क्या होगा, 24 तो Y और X किस option में है दूसरा पे है न, यह आपका तीसरा option क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, अब यहाँ पे देखिए 17, 3, 20 23, 23, 23 और 23 और 3 क्या हो जाएगा, 26 और 26 किसके लिए होता है, Z के लिए होता है तो Y, X, Z इस प्रसंद के लिए हमारा यही क्या होगा, राइट आंसर होगा, Y, X और Z चलिए, अगला प्रसंद, किसी ने चितकुट भासा में, SEND को V, D, Q, G लिखा जाता है, B, I, E, R, D को E, L, U, G लिखा जाता है, तो L, O V, E को कैसे लिखा जाएगा, अब ध्यान से देखिएगा कि हमको यहाँ पे लॉजिक देखना है तो देखिए, S से V हुआ, तो कितना जुड़ गया प्लस 3, क्यों, क्योंकि S का 19, और V का क्या होता है 22, A से D हुआ प्लस 3 हो गया चो, V से Q हो गया मतलब प्लस 3 हो गया और यह भी प्लस 3, मतलब प्लस 3 का लॉजिक है, अगर हम यहाँ पे देखें B, I B, I, R, D है न, क्या है E, L, U, G यहाँ पे देखिए, 2 से 5 प्लस 3, I से L प्लस 3, R से U प्लस 3, और D से G क्या है, प्लस 3, मतलब सब में प्लस 3 जोड़ा गया है, तो अगर हम इसको देखें, L, O, V, E को प्लस 3, तो 12, 3 15, क्या होजाएगा, O है न, 15, 3, 18 क्या होजाएगा, R, अब देखिए, अगर O की बात करें, तो यह N से है, नहीं होगा N से नहीं होगा, अगर सपोज कि किसी जगा O नहीं होता, तो हम एक ही option माल लेते, लेकिन अब O, R V, 22, 3, 25, और 5, 3, 8, 8 का मतलब क्या जगा O, R, Y, H O, R, Y, H, आप पहेंगे चौथा option ही हमारा क्या होगा Right answer होगा चले, अगला प्रस्ण आपके screen पर यह रहा है बहुत यह अच्छा प्रस्ण है आनंद को अवस्य साकाहारी होना चाहिए क्योंकि वह बहुत से है यह तरक मानता है अगर मान लेजिए हम आपसे कहें यह तो बिल्कुल बेवहारी question है है ना, जैसे कोई पूजा करता हो, पुरोहित हो, तो आप उससे क्या उमिद करते हैं, कि वह साकाहारी होना चाहिए क्यों, क्योंकि वह पूजा को पुरोहित मांस का सेवन नहीं करता है, कोई ऐसा पुरोहित मिल जाए जो बहुत ही बड़ा मांसा हारी हो फोर विलर भी खाता हो, टू विलर भी खाता हो, तो आप क्या सोचते हैं आस्चर चकित होते हैं कि नहीं या जो लोग लगतार सेवन करते हैं उनमें कोई साकाहारी मिल जो लोग मांस का सेवन ज्यादा करते हैं उनमें कोई साकाहारी मिल तो आप क्या करते हैं क्यों तो मांस वाले खाते हैं क्यों साकाहारी है बस सुन जाई ऐसा होता है न ये कह रहा है कि आनंद को अवस्य साकाहारी होना चाहिए अवस्य मतलब अनिवारे रुख क्यों? क्योंकि वह बौध है यहां जहां हमें एक बात निकलती है कि बौध को क्या होना जरूरी है वो क्या है साकाहारी तो अधिकांस नहीं अवस्य लगा दिया सब ही बौध क्या होते हैं साकाहारी होते हैं आप नहीं कह सकते हैं क्योंकि बहुत सारी बहुत साकाहारी होते हैं यह आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा कि बहुत क्या होते हैं साकाहारी होते हैं ठिक चले आगे देखिए कह रहा है कि एक कन्वेयर बेल्ट पांच मिनिट में 3 टन की दर से शमान पहुंचाता है ठिक और दूसरा conveyer build 2 मिनट में 1 टन की दर से समान पहुंचाता है दोनों conveyer build को एक साथ इस्तेमाल करने पर 33 टन समान 33 टन समान पहुंचाने में कितना समय लगेगा ठिक दो conveyer है एक की कारे छमता अलग है दूसरे की कारे छमता अलग है तो यहां से हम देख लेते हैं कि अगर ये पांच मिनट पहले कन्वेयर की बात करें तो यह पांच मिनट में कितना टन पहुचाता है तीन टन पहुचाता है है ना पांच मिनट में कितना टन पहुचाता है तीन टन पहुचाता है तो एक मिनट में कितना टन पहुचाएगा तो आप कहेंगे तीन बटा पाँच टन ये पहला कन्वेर हो गया ठिक दूसरा कन्वेर देखिए वो क्या करता है दिख रहा है आपको चलिए रेड ले लेते हैं दिख रहा होगा दूसरा कन्वेर क्या करता है कि दो मिनट में एक टन तो एक मिनट में कितना हो जाएगा एक बटा दो टन है ना बसमन में आई एक मिनट में कितना हो जाएगा एक बटा दो टन तो ये बताईए कि जब दोनों कन्वेर को एक साथ करेगा दोनों एक साथ काम करेंगे तो एक मिनट में ये दोनों उठेगा ना मतलब एक और दो कन्वियर द्वारा अगर एक मिनट में हम बात करें तो कितना उठ जाएगा तीन बटा पांच पहला उठाएगा और एक बटा दो दूसरा उठाएगा तो कितना हो है न क्यों कि पहला तीन बटा पांच उठाएगा दूसरा एक बटा दो किदर पांच एक पांच तिन दूना के छे पांच ग्यारा बटा दस टन अब इसको हम मिटा देते हैं यह आपको समझ में आ गया होगा जिनको समस्या होगी वो दुबारा से वीडियो पीछे जाके इसलिए एक टन उठाएंगे कितने मिनट में 10 बटा 11 मिनट में इसलिए कितना टन उठाना है 33 टन उठाना है न 11 बटा 10 10 बटा 11 गुड़े क्या ताहें 30 कितना हो गया है 3 दहा में 30 मिनट होगा आपका आंसर वो 30 मिनट आप्शन में है तो तीसरा आप्शन क्या होगा राइट आंसर होगा फिर समझ लेजिए 5 मिनट में 3 टन इसका मतलब 1 मिनट में कितना टन 3 बटा 5 टन 2 मिनट में 1 टन तो 1 मिनट में कितना टन 1 बटा 2 टन अब दिखे जारा सा दोनों 1 साथ शुरू होंगे तो 1 मिनट में ये भी काम करेगा उसी मिनट में ये भी काम करेगा दोनों 1 मिनट में काम करेंगे तो ये 3 बटा 5 उठाएगा और ये एक बटा दो उठाएगा इसका मतलब एक मिनट में कुल जोड देंगे एड कर देंगे तो कितना तो उठेगा 11 बटा 10 तन तो 33 मिनट में कितना हो जाएगा 11 बटा 10 10 बटा 11 गुड़े 33 मिनट हमारा क्या होगा राइट आंसर होगा चलिए अगला प्रस्म एक पात्र जल में इस प्रकार भरा जाता है कि उसकी मात्रा प्रतेक 5 मिनट में दुगनी हो जाती यदि पात्र को पूरा भरने में 30 मिनट लगता हो तो उसे 14 मात्रा में भरने में कितना समय लगेगा तो दोस्तो एक बात समझेगा ये दुगना हो रहा है है ना तो बहुत पहले एक जन संख्या को लेके एक मूवी में कोई सीन था है ना बेसिक समझेगा ज़रा सा कि जो लोग बताते हैं कि जो है बिग बैंग थीरी को मानते हैं या ऐसा मानते हैं जनसंख्या भी स्पोर्ट की चीज़ों को लेते हैं तो वो क्या तरक देते हैं कि एक माल लेज़े कोई वाइरस है है ना ये कोई वाइरस है ये प्रते एक सेकंड में क्या होता है दुगुना हो जाता है प्रते एक सेकंड मे तो जब इसमें आया तो पहले एक आया तो फिर यह दुगुना होगे तीन हो गया, है ना, फिर यह हो गया, क्या हो गया, छे हो जाएगा, फिर क्या हो जाएगा, एक दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, बारा के बाद फिर क्या, 24 हो लेकि जब ये आधा जार भरेगा उसके अगले सेकेंड में ये क्या होगा पूरा जार भर जाएगा न बताइए पूरा जार भर जाएगा न एक समय प्रित्वी पे ऐसा होगा कि वजन ऐसा मतलब जनसंग क्या बढ़ेगी कि प्रित्वी उसको जेल फाने में क्या होगी असमर जब ये पूरा भरा होगा, सपोच किजिए, यह पूरा भरा होगा, यह पूरा पार्ट भरा होगा, इसमें 30 मिनट लगे होगे, है न, तो दुगुना होके ही तो भरा होगा न, दुगुना का मतलब ये आधा पार्ट होगा, तो आधा पार्ट ये कब होगा, 25 मिनट में हो जा दूरेगा बीस मिनट में एक चभथाई फिर 25 मिनट में आधा और 30 मिनट में पूरा तो इसका आंशर क्या हो जाएगा 20 मिनट होलाacula क्यों कि कोई चीजा अगर दूगुनी होके भरती है तो आधा का जब जूगना होगा तो हो जाएगा जब वहाब भरेगा तो दुगोण हो जाएगा पूरा तो इसका मतलब अगर पूरा 30 में हो तो उसके 5 कुंदала ज़िए हो रहे हो तो क्या होक सकता हो ज़िए ल गारी को एक साट तो बाशियर घड़ीफ हर ना तो क्या सोट सेट है ले पर ंसर होगा बीच का noon code, यह को हो गया है, यहाँ पर code कर लेज़ेगा, noon code है, ठीक, तो 3 बचकर 25 मिनट पर हमसे code पूछा गया है, तो यह होता है इसका formula, मत देखा हाँ code बराबर, clock का, अगर आप part 2 देखेंगे, तो यह चीज़ आपको समझ में आएगी, ठीक है, तो इसके रहे हमें मनाय क्या 13 H plus M by 2, लगभग क्या 6 M, लगभग का मतलब घंटे मिनट में जो बड़ा हो, उससे हम छोटे को गुड़ा कर देंगे, ठीक, तो अब यहाँ पर क्या है, H की value क्या है, 3, और M की value क्या है, 25, तो हम कहेंगे 30 गुड़े 3 प्लस क्या, 25 बटा के 2, लगभग 6 गुड़े 25 यह कितना हो जाएगा, 90 और 12, 102.5 और लगभग क्या, 1,500, 1,500 बड़ा है, तो 150 माइनस 102.5 बड़ाबर क्या हो जाएगा, 47.5 आपका पहला है, या इसका दूसरा तरीका क्या होता है, दिहान से देखेगा, यह तो हमारा basic है, है ना, है ना, इसको आप यहीं पर लिख सकते है, 30 और 90, है ना, जैसे हम कहें, कि इसको आप 15 लिख दें, और यह तो 25 है, तो इनके मिनटों का difference कितना है, बताए, 10 मिनट है ना, तो 1 मिनट में 6 डिगरी, तो 10 मिनट में कितना हो जाएगा, 60 डिगरी, है ना, और 25 बटा 2 का मतलब क हो जाएगा, 12 दस्मलों पांच, इसमें हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, कितना हो जाएगा, 47 दस्मलों पांच, जिस तरीके से करिए, आंसर यहीं आएगा, ठीक, चलिए, अगले प्रसंग की तरह बढ़ते हैं, वर्स 2011, निम्न मेंसे किस वर्स के समान है, है ना, वर्स 2011, तो हम क्या करेंगे, 11 को 4 से डिवाइड करें, है ना, 11 को 4 से डिवाइड करें, 4 दुना के 8 क्या हो गया, 3, 3 का मतलब कितने वर्स बाद, तो यह 11 वर्स बाद रिपीट होगा, है ना, और 2011 में, हम 11 जोड़ दें, दो हजार बाइस चौथा option ही हमारा क्या होगा राइट आंसर होगा है ना अब यह trick क्या जरा समझ लीजेगा अगर जब भी year के reputation की बात करें तो हम फिर से repeat कर दें हाला कि calendar में हमने इसको पढ़ाया है लेकिन हम यहाँ फिर से लिख देते हैं year divided by 4 यहाँ से कुछ भागफल आएगा है ना भागफल से कोई मतलब नहीं है सेस्फल से मतलब होता है सेस्फल से मतलब होता है और सेस्फल यदि एक आता है तो छे वर्स बाद repeat होता है दो आता है तो ग्यारह वर्स बाद repeat होता है तीन आता है तो ग्यारह वर्स बाद रिपीट होता है और जीरो आता है तो 28 वर्स बाद रिपीट होता है 28 वर्स बाद रिपीट होता है और एर क्या होता है यह होता है लास्ट की टू डिजिट या बाद के दो अंक तो ऐसे ही हमके 2011 में एर क्या है 11 11 को हमने 4 से डिवाइट किया भागपल से कोई मतलब से इस पल कितना आया 3 और 3 आने पर कितने वर्स बाद 11 वर्स बाद 2011 में हमने 11 जोड़ दिया और यह क्या हो गया 2022 यही हमारा क्या होगा राइट आंसर होगा चले अगला प्रस्म तस्वीर में एक आजमी को इस आया करते हैं महिला ने कहा कि उसके भाई के पिता उसके भाई के पिता मेरे दादा के इकलोते पुत्र अच्छा से यह बताईए अगर कोई महिला कह रही है मेरे दादा के इकलोते पुत्र है ना जड़र सूचिए आपके ये कि आपके दादा के इकलोते पुत्र आकर आपके चाचा हो इनको भूल जाए तो कौन होगा तो आपके दादा के इकलोते पुत्र मतलब आपके पिता होंगे अगर महिला ने ये बात कही तो ये हो गया महिला का पिता महिला का पिता इस लाइन का मतलब यह किसकी बात करें, महिला का पिता, वह क्या है, उसके भाई का पिता है, मतलब आदमी के भाई का पिता, मतलब आदमी का पिता, यह बताइए, महिला आदमी के भाई का पिता, आपके भाई का पिता आपका भी पिता होंगे, है न, अगर जो आपके भाई क पिता है वो आपके भी क्या होंगे पिता होंगे तो आदमी के भाई का पिता मतलब आदमी का पिता क्या है महिला का पिता है इसका मतलब दोनों का पिता क्या है एक ही है ना जब दोनों का पिता एक ही है इसका मतलब क्या है कि महिला का तस्वीर के आदमी से क्या है तो महिला त लोते पुत्र पिता होते हैं चले अगले पुछन की तरफ यह पिदेखे बहुत अच्छा कुछन है बहुत ही अच्छा कुछन है ज़राइस का पांसर देंगे बहुत ही आसान है बहुत टफ नहीं है 20, 28, 41, 69, 40 छोड़ दिया 110, 143 अब यहाँ पर हमको difference देखना चाहिए तो यह difference किसका हो गया? 8 का यह किसका हो गया? 13 का यह किसका हो गया? 18 का और यहाँ पर हम देखें तो क्या है? 33 का difference है तो 8, 5, 13 13 और 5, 18 तो 18 प्लस 5 क्या होना चाहिए? 23 होना चाहिए है न? और 23 और 5 क्या होना चाहिए? 28 होना चाहिए बताइए और 28 और 5 क्या होगा? 29 होगा? है न? तो 23 और जब हम 69 में 23 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? 82 टू और यही हमारा क्या होगा राइट आंसर होगा एटी टू है ना चले अगला प्रस्ण मिलम निमलिकी स्रेडी में प्रस्णवाच्च चिन्य के स्थान पर अब देखे ज़ह रहा साथ 13-13-16 13, 16 13, 6, 19 19, 6, 25 25 और 6, 31 31 तो कोई वर माला में होता है निसलिए हम इसको 26 घटा देते हैं तो क्या जाता है? 5 और 5 बराबर क्या होता है? E होता है तो यहाँ पर एक तो E होगा है न? क्यों? क्योंकि यह 13, 6, 19 5 प्लस पांच तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा प्लस प्लस छे प्लस पांच नहीं प्लस छे ठिक यह होता है 13 यह 19 और यह क्या हो गया 25 ठिक अब आते हैं आगले वाले पे है न यहाँ पे हो गया आपका E ठिक पंद्रह और छे 21 एकीस और छे कितना हो गया तो यह होता है 27 27 को यकशर होता नहीं 26 घटा दिया क्या गया 1 और वन बराबर क्या होता है A और इसमें जब हम 6 जोड़ दें तो क्या हो जाएगा 7 हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा Z है न तो अगर आप देखें, तो E और G किसमें है, सिर्फ option 2 में है, तो यही आपका क्या हो जाएगा, right answer, या आगे देखें, यह हमें की ठीकते हैं, फिर से E जी, यह हो गया E और यह हो गया G, 17 और 6, क्योंकि Q का 17 होता है और यह 23 होता है, 23 और 6 कितना हो गया, 29, 29 कोई लक्षर होत नहीं है, 26 गटा दिया 3, 3 बराबर क्या हो गया C, और इसमें जब जोड दें, 3 और 6 क्या हो जाएगा, 9, और 9 बराबर क्या होता है, I, तो E, Z, I, यही हमारा क्या होगा, right answer होगा, क्या E, Z, I, चलिए आगे, निम्रिखित में और संगत क्या है, आसानी से बता सकते हैं, दन क्या हो जाएगा, इसका right answer है, क्योंकि बाकि सब full है, flower, चलिए आगे हैं, क्या रहा है, सभी चिंगारी आग हैं, पहला कंतर, दूसरा है, सभी चिंगारी लब्टे हैं, सभी चिंगारी धुआ नहीं है, ठीक, सभी चिंगारी धुआ नहीं है, यहां पर high होगा, छूट गया, ठीक, तो अब ध्यान से देख़ेगा, हमके सभी पहले तो individual conversion करेंगे, तो सभी चिंगारी आग से क्या निकलेगा, कुछ आग चिंगारी है, है न, क्या है, सभी चिंगारी आग से क्या है, कुछ चिंगारी क्या है, आग है, सभी चिंगारी लप्टे नहीं होगा, सभी चिंगारी धुआ नहीं है, है न, देखिए बात, कि सभी चिंगारी धुआ न अगर हम आप से बात कहें कि सभी चिंगारी धुआ नहीं है इसका मतलब क्या है हम यहाँ पर संभावना की बात करें हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं है नो, सब ही चिंगारी धुआ नहीं है, कुछ हो भी सकते हैं, और मतलब हम डाउट में हैं, तो यह क्या हो जब कुछ चिंगारी धुआ नहीं है, गलत हो जाएगा, तो पहला ही हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर इसको solve करने की जरूरत नहीं है, चले, आगे, महेश किस दिशा में जा रहा है, अब महेश किस दिशा में जा रहा है, तो ध्यान से देखेगा, महेश पहले किधर गया, पूरब में, कितना गया, आठ मीटर, अब देखिए, अगर वो 90 डिगरी क्लॉक वेश घुमेगा, तो कहां आएगा, नीचे, और नीचा कितना गया, वो 5 म गया, है ना, फिर उसके बाद हो क्या किया, 90 डिगरी क्या किया, बामावर्थ घुम गया, और बामावर्थ घुम गया, चल रहा है, तो किस दिशा में जा रहा है, ये दिशा क्या होगी, पूर्व दिशा, पहला option ही हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा, कि महेश किस दि प्रत्योगिता के समाप्ति बराबरी पर नहीं होती है प्रत्योगिता की समाप्ति पर भी सदयव कहीं P से आगे है और P सदयव कहीं Q से आगे रहती है या तो R सदय प्रथामस्थान पर या T अंत में रहता है अथवा S प्रथामस्थान पर U अथवा Q अंत में रहते हैं तो यदि किसी विशेज दौड में V माचमा रहता है तो निम्रेखित में से कौन सा सत्य है ठीक है अब एक इसमें possibilities है इसलिए हम दोनों option को लेके चलेंगे तीन, चार, पाँच, छे और साथ ध्यान चे समझेगा बात को जब भी आपको sitting arrangement का प्रस्ण आए linear arrangement हो तो आप पहले ढूंड़िए इसको हम तीन प्रकार से सुरू करते हैं या तो हमको exact जानकारी हो कि कौन सा ब्यक्ति कहां बैठा है ये हमको exact जानकारी हो या तो बात ये हो कि हमें corner मिल जा है या हमको क्या मिल जा है सबसे बड़ा gap मिल जा है तो देखिए अगर हम यहाँ पे बात करें तो we सदय कहीं पर P से आगे fix किसका है तो कहरा है कि यदि किसी बिसेंस दोड में V पाँचवा रहता है है नहीं ये fix है कि V क्या है पाँचवा है तो हमके एक, दो, तीन, चार V हो गया पाँचवा दूसरा option मिल जानकारी हो गया पाँचवा इसी का fix अस्थान दिया गया अब कहरा है अब इसमें हमको ये देखना है कि कौन सा नहीं होगा और कौन सा हो सकता है अब कह रहा है कि या तो R सदय प्रथम और T अंत में रहता है तो हमने यहाँ पर ले लिया R सदय प्रथम और T अंत में रहता है अत्वा S प्रथम यू अथवा क्यू अंत में रहते हैं तो S प्रथम हमने यहां पर लिया यू अथवा क्यू इधर हो गए ठीक है ना मैं सीदेश को solve कर सकता था लेकिन आपको पूरा basic समझाना इसलिए मैं सारी बातें लिख रहा हूँ जब आप solve करेंगे तो इतना आपको लिखने की ज़रुवत नहीं है ठीक है तो देखिए अब जड़ा सा देखिएगा यहां पर बात अब इस लाइन को पढ़िए V सदय पी से आगे है ना तो माले ज़े कि P को हम यहां रख दें है ना पी को हम यहां रख देते है ठीक है पी को यहां रख दिया और कह रहा है कि P सदय तो बताई Q के लिए क्या जगव अची क्योंकि कह रहा है P सदय वो Q से क्या रहता है आगे रहता है तो यह condition तो नहीं हो सकती ना बदेए ये condition तो नहीं हो सकती क्यों क्योंकि यहाँ पर T बैठा और Q को बैठाने के लिए जगा नहीं है हाँ यहाँ पर हम लें तो यहाँ पर हम ऐसे कर सकते हैं कि यू अथवा Q में Q यहाँ हो जाएगा और P इदर हो जाएगा अब सारी बते आगे देखे ध्यान से है ना सारी बते आगे कि V सदैव कहीं पर P से आगे है और P सदैव कहीं पर Q से आगे है है ना तो कितने को हमने अरेंज कर लिया, चार को, इसके बाद बचे कौन, T बचा, U बचा, R बचा, इनकी इस्थिती के बारे में कोई हमको जानकारी नहीं है, कि इनमें से T, U, R कहीं भी हो सकते है, T यहाँ भी हो सकता है, T यहाँ भी हो सकता है, T दर भी हो सकता है, U यहाँ भी हो सकता है, R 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 यहाँ भी हो सकता है, तो बताईए, इनमें से confirm सत्य कौन सा है, करा S प्रत्थम स्थान पर रहेगा, V दूसरे स्थान पर रहेगा, T तीसरे स्थान पर रहेगा, R चौत्य स्थान पर तो T और R के तो इस्थिति क्लियर ही नहीं है, और V पाँचमा है, हो ही नहीं सकता, तो क्या बचा, S का जगा तो फिर गड़ बढ़ हो गया, समझे, मिट गया, चलिए, फिर से बना लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, हमने बताया कि S कहीं पर थम, U आ, Q यहाँ पे, V यहाँ पे, P यहाँ पे, तो यहाँ पे Q हो जाए क्यों, क्योंकि Q क्या आगे P है, तो यह तो confirm है न, एक्जाम में पूछा गया, ठीक, तो यहाँ से, आपकी सीरीज यह समाप्त होती है, इसके बाद हमनों लेकराएंगे, नेक्स पार्ट जो होगा, थर्ड हमारा, यह सीरीज, आप जो भी टे सीरीज आप दे रहे हैं, यह टे सीरीज आपको, हमारे अप्लिकेशन पे भी मिले होंगे, हेलफुल होंगे, तब तक के लिए, गुड़ बाई